हेलो दोस्तों, सॉलिडिटी फंडामेंटल कोर्स में आपका स्वागत है। मेरा नाम अंजलि है और इस कोर्स में मैं आपकी गाइड रहूँगी। तो आज के पार्ट में हम डेटा प्रकार के बारे में बात करेंगे, यानी कि डेटा टाइप्स। सॉलिडिटी में कौन से कौन से डेटा टाइप्स हमारे पास अवेलेबल हैं, हम उनकी जानकारी प्राप्त करेंगे। तो सबसे पहले तो जैसे कि हमने पहले भी लेसन में बात करी थी कि सॉलिडिटी एक स्टैटिकली टाइप्ड लैंग्वेज है। इसका मतलब क्या है कि सॉलिडिटी में जैसे ही हम कोड लिखते हैं उस टाइम पे ही हमें डेटा टाइप बताना होता है हर किसी वेरिएबल का, कि वो वेरिएबल अपने में इंटीजर सेव करेगा, डेटा स्ट्रिंग सेव करेगा या बुलियन सेव करेगा। हम ऐसा नहीं कर सकते कि उस वक्त कुछ भी डेटा टाइप डिफाइन ना करें और कंपाइलेशन होने के बाद रन टाइम पे कुछ भी डायनामिक वैल्यू उसको दे दें। ऐसा वो एक्सेप्ट बिल्कुल नहीं करेगा क्योंकि ये एक स्टैटिकली टाइप लैंग्वेज है। तो अब जो डेटा टाइप्स होते हैं सॉलिडिटी में वो दो तरीके के होते हैं। एक तो होते हैं वैल्यू टाइप्स, जिसको बोलते हैं मूल्य प्रकार। तो वैल्यू टाइप्स में भी बहुत सारे टाइप्स अवेलेबल हैं, जैसे signed integer, unsigned integer, boolean, address, enumeration और बाइट्स। और दूसरा टाइप होता है एक जिसको हम बोलते हैं रेफरेंस टाइप। जो रेफरेंस टाइप होता है उसको संदर्भ प्रकार भी बोलते हैं। इसमें हमारे पास आते हैं एरे, स्ट्रिंग, स्ट्रक्चर, मैपिंग। तो ये सारे हमारे पास रेफरेंस टाइप डेटा टाइप है। तो आप मोस्टली आप लोगों की आई थिंक सॉलिडिटी पहली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं होनी चाहिए। तो अगर आपने कोई और लैंग्वेज पढ़ी है तो यही दोनों डेटा टाइप्स वहां पे भी मोस्टली पाए जाते हैं। हर लैंग्वेज में एक वैल्यू टाइप डेटा टाइप होते हैं और एक रेफरेंस। इन दोनों में डिफरेंस क्या है? जो वैल्यू टाइप्स जो डेटा टाइप्स होते हैं उनमें जो सारी वैल्यू स्टोर होती हैं वो हमेशा कॉपी होके निकलती हैं बाकी जगह पे। मतलब ओरिजिनल में कभी भी कोई चेंज नहीं आता, जहां पे भी वो फंक्शंस में कभी भी कॉल होती हैं तो हम उनकी कॉपी बना के यूज करते हैं। तो वैल्यू टाइप्स मतलब एक वैल्यू सिंपल, और रेफरेंस टाइप का मतलब वो किसी एड्रेस को रेफर करती हैं, पॉइंट करती हैं। तो जो डेटा टाइप्स रेफरेंस को पॉइंट करते हैं, आप उनको कहीं पे भी अगर यूज करोगे तो जो भी आप उसमें चेंज करोगे वो एक्चुअली ओरिजिनल जगह पे जाके चेंज हो जाएगा, तो हर जगह रिफ्लेक्ट होगा। तो यही डिफरेंस होता है और हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में ये डिफरेंस होता है। सॉलिडिटी में अब क्या डिफरेंस है कि वैल्यू टाइप और रेफरेंस टाइप तो वैसे ही है जैसे बाकी लैंग्वेज में, यहाँ पे डेटा टाइप्स कुछ अलग टाइप के हैं। जैसे यहाँ पे इंटीजर्स दो तरीके के हैं, साइंड और अनसाइंड इंटीजर्स। ज्यादातर हमेशा मोस्टली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में सिर्फ एक ही टाइप के डेटा टाइप होते हैं। बुलियन तो कॉमन है, हर लैंग्वेज में होता है। एड्रेस एक सॉलिडिटी स्पेसिफिक डेटा टाइप हो गया, एन्यूमरेशन भी होती है बाकी में, बाइट्स जो है वो भी सॉलिडिटी स्पेसिफिक हो गया। अगेन रेफरेंस टाइप में देखें तो एरे, स्ट्रिंग, स्ट्रक्चर्स ये तो मोस्टली होते हैं, बट मैपिंग एक ऐसा डेटा टाइप है जो कि सॉलिडिटी में ही इंट्रोड्यूस किया गया है और ये काफी इंपॉर्टेंट डेटा टाइप भी है। तो इस वीडियो में अभी हम के आज के लिए साइंड, अनसाइंड इंटीजर्स और बुलियन की बात करेंगे। अपने नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी डेटा टाइप्स को कवर करेंगे और जो रेफरेंस डेटा टाइप्स हैं उनको हम डिटेल में एक एक डेटा टाइप उठा के उन, उसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो पहले साइंड इंटीजर्स से शुरू करते हैं।
तो सबसे पहली बात, साइंड इंटीजर्स कैसे लिखे जाते हैं? आईएनटी कीवर्ड से। कीवर्ड क्या होता है? आईएनटी, सिंपल। अब इनका यूज क्या है? ये पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों वैल्यू सेव करने के काम आते हैं। तो अब जान लेते हैं कि इंटीजर्स में नेगेटिव नंबर भी आते हैं, जीरो भी आते हैं, पॉजिटिव भी आता है। तो अगर आपके स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में आपको कोई ऐसा वेरिएबल चाहिए जिसमें आपको नेगेटिव वैल्यू भी हो सकता है डालनी पड़े, पॉजिटिव भी डालनी पड़े, तो आपको एक साइंड इंटीजर यूज करना पड़ेगा आईएनटी कीवर्ड के साथ। पर अगर आपको पता है कि आपका जो डेटा टाइप है, जो वेरिएबल है, वो सिर्फ पॉजिटिव वैल्यूज लेके रखेगा, मान लीजिए आपको कोई एनएफटी मिंटिंग के लिए कोई टोकन आईडी रखनी है काउंटर के लिए, वो हमेशा पॉजिटिव होगी, तो उस केस में साइंड इंटीजर की जरूरत नहीं है। उस केस में प्रेफर किया जाना चाहिए अनसाइंड इंटीजर। तो फिलहाल साइंड इंटीजर के लिए साइन मतलब कोई साइन, प्लस या माइनस साइन, तो इससे आपको याद रहेगा कि साइन इंटीजर मतलब जिसमें प्लस माइनस दोनों पॉसिबल है। तो अगला पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लीजिए, इंट जो है वो एब्रीविएशन होता है इंट 256 का। कहने का मतलब क्या है कि इसकी रेंज के बारे में अभी एक मिनट के बाद बात करेंगे। सबसे पहले तो जो साइन इंटीजर भी है, इनके भी फर्दर काफी सारे टाइप्स हैं। टाइप्स मतलब आप आईएनटी साइन इंटीजर के अंडर भी आप आईएनटी 8 लिख सकते हो, आईएनटी 16 लिख सकते हो, आईएनटी 24 कुछ भी लिख सकते हो। तो जो ये जो स्टेप्स ऑफ 8 में आप लिख सकते हो, अप टू आईएनटी 256 लिख सकते हो। इनमें डिफरेंस क्या है वो हम देख लेते हैं। बट इसमें जो मैक्सिमम पॉसिबल है वो है आईएनटी 256, और इसीलिए आईएनटी 256 में आपको 256 अलग से लिखने की जरूरत नहीं है। आप अगर सिर्फ आईएनटी भी लिखते हो वो डिफॉल्ट होता है आईएनटी 256 के लिए। अब डिफरेंस क्या है, जैसा कि आप समझ सकते हो, इन सब में हम जो नंबर लिख रहे हैं साथ में वो एक्चुअली नंबर ऑफ बिट्स बताता है जो इस वेरिएबल को चाहिए डेटा सेव करने के लिए। अगर आप आईएनटी 8 लिखते हो तो उसको 8 बिट सिर्फ चाहिए उस डेटा को सेव करने के लिए। आप आईएनटी 256 लिख रहे हो तो वो 256 बिट्स यूज करके डेटा लिखेगा। मतलब अगर आपका नंबर कोई बड़ा है, बड़ी रेंज में जा रहा है, तो आप बड़ा डेटा टाइप यूज कर सकते हैं। बट अगर आपका नंबर बहुत छोटा है, आपको पता है, तो आप ज्यादा बिट्स वेस्ट करने की बजाय, क्योंकि ब्लॉकचेन में मेमोरी स्पेस ये सारी जो है हमारी गैस फीस वगैरह के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो ऑप्टिमाइज करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट्स को अगर हमें लगता है कि हमारा ये डेटा टाइप इस रेंज को एक्सीड नहीं करेगा और छोटी रेंज से काम चल जाएगा, तो उसलिए हमें फैसिलिटी मिली है कि हम I N T eight sixteen ऐसे भी डेटा टाइप्स यूज कर सकते हैं। तो अब जो मैक्सिमम वाला अगर हम बात करें 256 बिट्स, 256 बिट्स मतलब 32 बाइट्स। तो जो मैक्सिमम साइज जो है एक साइंड इंटीजर का वो कितना हो सकता है, 32 बाइट्स। वही डिफॉल्ट हमने लिखा है। अगर हम छोटे यूज कर रहे हैं तो हम कर सकते हैं, उसका साइज कम हो जाएगा, बट मैक्स साइज जो है वो 32 बाइट्स है। तो यही बात इस पॉइंट में लिखी हुई है कि 32 बाइट से भी छोटे साइजेस पॉसिबल हैं, अगर आप नंबर ऑफ़ बिट्स जो आईएनटी के साथ लिख दो, बट उसमें कंडीशन क्या है, वो 8 के मल्टीपल्स ही होने चाहिए। आप आईएनटी 20 नहीं लिख सकते, आप आईएनटी 8 से शुरू करके 256 तक कुछ भी लिख सकते हो 8 के मल्टीपल्स में, तो वो उतनी बिट्स का डेटा ही बस लेगा। तो अब इन सब में डिफरेंस कहाँ आएगा? डिफरेंस आएगा रेंज में, जो ये रेंज यहाँ पे लिखी हुई है। अब ये देखने में बहुत कंफ्यूजिंग सी लग रही है, बट ये बहुत सिंपल है। जो लोग कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से उनको तो ये पता भी होगा कि ये कैसे कैलकुलेट होती है, कि अगर हमारे पास गिवन है 256 बिट्स और हमें उसमें नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों वैल्यूज स्टोर करनी है, तो हम कितने नंबर उसमें सेव कर सकते हैं। तो माइनस में अगर आप जाएँगे तो वो होगा minus two raise to the power, जो वो नंबर है, जितने बिट्स आपके पास अवेलेबल हैं, उसको एक माइनस वन कर दीजिए, यानी two fifty six minus one कितना होता है, 255। तो माइनस जीरो के लेफ्ट हैंड साइड पे नंबर स्केल में जाएँगे तो minus two raise to the power two fifty five से लेके प्लस में अगर आप बात करें तो two raise to the power नहीं चेंज होगी, पावर 255 रहेगी, बस माइनस वन एक और आ जाएगा। इसको हम समझ लेते हैं कि अगर आठ बिट से देखते हैं, आठ two raise to the power eight जो होता है वो 256 होता है, राइट? लेकिन two raise to the power seven कितना होता है, 128 होता है। अगर I N T two fifty six को छोड़ दें, अगर हम I N T eight data type लिखते हैं अपने सॉलिडिटी कोड में, तो उसका क्या मतलब होगा कि I N T eight, eight मतलब two raise to the power eight नहीं, two raise to the power eight minus one करेंगे हम, तो two raise to the power seven वो होता है वन ट्वेंटी एट। तो अगर हम I N T eight लिखेंगे तो हमारी जो रेंज हो जाती है वो कितनी हो जाती है, minus two raise to the power seven which is one twenty eight. तो माइनस वन ट्वेंटी एट से लेके two raise to the power eight minus one यानी कि वन ट्वेंटी सेवन। तो ये समझ लीजिए कि I N T eight की जो रेंज है वो है minus one twenty seven to one twenty eight. तो क्योंकि आधा आधा डिवाइड हो गया, इसको आप बहुत सिंपलिस्टिक टर्म्स में अगर हम देखना चाहें तो मैं ये कह सकती हूँ कि आठ बिट्स मेरे पास थी, आठ बिट्स में हम कितना डेटा सेव कर सकते थे, two raise to the power eight, right? तो two raise to the power eight कितना होता है, टू फिफ्टी सिक्स होता है। तो अगर मुझे सिर्फ पॉजिटिव नंबर सेव करने होते जीरो से लेके, तो मैं 255 तक सेव कर सकती थी, क्योंकि दो सौ छप्पन नंबर की मेरे पास स्पेस है। बट अगर मुझे इसको डिवाइड करना पड़ेगा पॉजिटिव और नेगेटिव में, तो जाहिर सी बात है हाफ करेंगे हम उसका, तो हाफ तो कर देंगे, तो 128 इधर 128 उधर, बट वो एग्जैक्ट वैल्यूज क्या होंगी, वो स्टार्ट कहाँ से होगी, minus one twenty seven, minus one twenty eight से शुरू होंगी अप टू वन ट्वेंटी सेवन। ये आपको बस ध्यान रखना है। तो सेम केस है 16, 20, 256 सारी बिट्स के लिए। तो ये साइन इंटीजर्स की बात है। इसमें एक पॉइंट और है कि इसके जो आप स्टेप्स ऑफ 8, 8, 16, 24 लिख सकते हो, और इसमें जो डिफॉल्ट वैल्यू होती है वो जीरो, सॉलिडिटी में नल या अनडिफाइंड का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। तो साइंड इंटीजर अगर आप कोई वैल्यू नहीं दोगे तो सॉलिडिटी उसको जीरो मान के चलेगी।
अब अनसाइंड इंटीजर्स के बारे में बात कर लेती है। इसका सारा कुछ सेम है साइंड इंटीजर्स के जैसे, बस एक डिफरेंस है कि ये ज़ीरो या पॉजिटिव नंबर्स ही सेव करता है और U I N T keyword से सेव होता है। तो जिन जिन जगहों पे आपको पता है कि आपको सिर्फ़ पॉजिटिव नंबर से डील करना है तो बेटर है आप अनसाइंड इंटीजर यूज़ करो उसमें। इसमें भी वही कॉन्सेप्ट है 256 जो है बाय डिफ़ॉल्ट होता है UINT का। तो UINT 256 लिखने की ज़रूरत नहीं है UINT भी लिखोगे तो भी वो सेम ही चीज़ है। तो और इसकी रेंज क्या होगी? अब ज़ीरो से शुरू होके two raise to the power two fifty six minus one तो आप देख सकते हो रेंज डबल हो गई, उसकी बढ़ गई पॉजिटिव में, क्योंकि यहाँ पे हमें नेगेटिव नंबर्स कवर नहीं करने। अगर टू एट बिट्स होता तो ये कितना हो जाता? Zero to one twenty seven. Size कितना है? थर्टी टू बाइट्स है। अगेन स्मॉल साइजेस इसमें भी पॉसिबल है U I N T eight से लेके टू फिफ्टी सिक्स एट के मल्टीपल्स में आप कितने भी साइजेस ले सकते हो और इसकी भी डिफ़ॉल्ट वैल्यू जो है वो ज़ीरो है। चलिए अब बूलियन के बारे में बात कर लेते हैं। बूलियन इज़ मोस्टली सेम जो बाकी लैंग्वेजेस में होता है, बूलियन डेटा टाइप वैसा ही है इस लैंग्वेज में भी। ये बूल कीवर्ड से यूज़ होता है। इसमें बाइनरी रिजल्ट्स हम स्टोर कर सकते हैं। बाइनरी रिजल्ट्स मतलब या ट्रू या फॉल्स। तो बूलियन ज़्यादातर उसी काम आता है, कोई फ्लैग सेट करना है ट्रू या फॉल्स में तो उसके लिए। और इसमें आपने अगला पॉइंट गेस कर ही लिया होगा कि बाय डिफ़ॉल्ट अगर आपने कोई नहीं वैल्यू सेट करी तो बाय डिफ़ॉल्ट जो है सॉलिडिटी उसको फॉल्स करार देगी, नल नहीं करेगी, फॉल्स रखेगी। तो ये याद रखिएगा स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में अगर आप वैल्यू नहीं दे रहे बुलियन को तो फॉल्स पकड़ के बैठा है वो उसको। तो अगर आपको ट्रू करनी है तो आपको एक्सप्लिसिटली जाके ट्रू करनी पड़ेगी उसको। और ये साइज़ कितना लेती है? वन बाइट का साइज़ लेती है। बुलियन डेटा टाइप हमेशा वन बाइट साइज़ लेता है। और जो इसमें बुलियन डेटा टाइप है वो सपोर्ट करता है सारे बुलियन ऑपरेशंस जो कि बाकी लैंग्वेजेस में भी सपोर्टेड होते हैं, जैसे कि not equal to, equal to, equal to, and, और। तो ये सारे जो ऑपरेटर्स हमारे बाकी में होते हैं यहाँ पे भी होते हैं और वो सब सपोर्टेड होते हैं। तो बुलियन डेटा टाइप काफी सिंपल डेटा टाइप है, इसमें ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। तो आज की वीडियो में हम इतने ही डेटा टाइप्स डिस्कस करेंगे, बाकी के डेटा टाइप्स हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे।